जी नमस्कार, मैं हूं पलटू महतो और आप देख रहे हैं झारखंड प्लस यूट्यूब पर पलटू ऑफिशियल पर। जी तमाम झारखंड में पता ही होगा कि रेगुलर में वीडियो आपको niyojan niti 60 40 को लेकर रेगुलर अपडेट देते रहता हूं और आज भी वही अपडेट लेकर आया हूं कि niyojan niti 60 40 का आज लास्ट चरण है, यानी कि पहला जो चरण था कहीं ना कहीं 10 मई से लेकर 25 मई तक, आज उसका अंतिम तिथि है और अंतिम तिथि तक कितना विधायक और सांसदों का समर्थन मिला है मैं आपको अच्छे से डिस्क्राइब करके बताने की कोशिश करूंगा। साथ ही आज कितना विधायक और सांसदों का समर्थन मिला है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। और ये एक चीज़ बता देता हूँ कि जिस तरह से 25 मई लास्ट डे था संसद विधायकों का समर्थन का जो ज्ञापन के रूप में समर्थन मांगना, वो आज अंतिम तिथि है। और अंतिम तिथि में भी लोग दे रहे हैं और मतलब विधायकों से मिल रहे हैं, मिलने के बाद उनसे सहमति जताने का प्रयास कर रहे हैं कि हमें सपोर्ट करिए, साथ दीजिए। मैं ये सब जानने से पहले, ये सब बताने से पहले आपको एक चीज़ से रूबरू कराता हूँ कि 60 40 niyojan niti आखिरकार हमारे झारखंडियों को क्यों चाहिए और किस लिए चाहिए। 60 40 niyojan niti ऑफिशियली कहीं पे डेडिकेट किया हुआ नहीं है, लेकिन जो भी वैकेंसीज आ रही है, जो कुछ भी नोटिफाइड नोटिफिकेशन निकल रहा है, उसमें पता चल रहा है कि बाहर का लोग 40% आ रहे हैं। इसको लेकर ये लड़ाई है। और मैं 60 40 60 40 बार बार कहते जाता हूँ, कहते जाता हूँ, कोई लोगों को समझ में नहीं भी आता होगा, लेकिन अधिकतर लोगों को समझ में आता है। जी हाँ, इस मुद्दे को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। दूसरी बात आगे चलते हैं कि आज जो आ, लास्ट डे है 60 40 niyojan niti को लेकर, तमाम विधायक सांसदों का समर्थन अभी तक, संसदों की बात करें तो 14 संसदों में 13 संसद का समर्थन मिल चुका है। और पता ही होगा कि एक संसद कौन है जिनको झारखंडी उनका विरोध किए थे और उनका समर्थन नहीं मिला है। तो उस सबको मैं अपने पर्सनली नहीं लेता हूँ, झारखंडी उसमें नहीं लिए हैं क्योंकि उसका समर्थन नहीं आया है। जो भी नोटिफिकेशन के माध्यम से मुझे पता चला मैं आपको वो डाटा बता रहा हूँ। और एमएलए की बात करें, जो हमारे झारखंड के तमाम एमएलए में से अभी तक पैंसठ से अधिक, यानी कि पैंसठ छियासठ गो एमएलए का समर्थन लिखित तौर पर, कुछ कुछों का लिखित तौर पर नहीं आया है लेकिन समर्थन दिए हैं। हालांकि उन लोगों का भी अंतिम तिथि आज ही है, उन लोग भी अपना लेटर पेड और अपना सिग्नेचर मोहर करके दे देंगे, लेकिन कितना देर तक आता है ये तो जानने लायक बात होंगी। साथ ही में आज जो है बिश्रामपुर विधायक, यानी कि बिश्रामपुर विधानसभा के विधायक श्री रामचंद्र चंद्रवंशी जी का भी आ, समर्थन पत्र आया और समर्थन में आ, छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो महतो जी भी मौजूद थे, तमाम जेएसएसयू के टीम भी मौजूद थे, तमाम झारखंड के छात्र भी मौजूद थे। और उसी कड़ी में जो एमएलए महोदय हैं उन्होंने भी अपने बातों को रखा और किस तरह से किस तरह से अपने बातों को रखा कि हम 60 40 का किस तरह से समर्थन करेंगे, क्योंकि समर्थन कहीं ना कहीं सबका मिल रहा है। कल हम जिस तरह से आ, मांडर विधायक नेहा शिल्पी तिर्की जी से मिले थे, उन्होंने भी काफ़ी अच्छा पॉजिटिव व्यू निकल के आ रहा है। हालांकि जो कुछ भी एमएलए के माध्यम से जो जितने भी हमारे लोग प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, इस चीज़ों को समझ रहे हैं 60 40 आखिरकार गलत है, वो लोग समर्थन बड़ी अच्छी तरह से कर रहे हैं। और जो नहीं समझ रहे हैं, जो बाहरियों को यहाँ पे आमंत्रण करने का काम कर रहे हैं, वो लोग इस चीज़ों का विरोध कर रहे हैं। तो हम तमाम झारखंड में इसी चीज़ों को लेकर वीडियो को बनाते आते हैं और आपको दिखाने का कोशिश करते हैं कि हम अगर झारखंड के मुद्दों को नहीं उठाएंगे तो दिखाएगा कौन। कोई बड़े मीडिया वाले नहीं आएंगे, जो कुछ भी हमें ही करना है। मैं मीडिया वालों से कोई ठेस नहीं है मुझे, लेकिन बड़े जो प्लेटफॉर्म है, बड़े जो मीडिया कंपनी है, वो नहीं आएंगे इस चीज़ों को दिखाने। और तमाम चीज़ों को मैं आपके पास रखता हूं ताकि आप लोग आप लोगों का प्यार भी मुझे मिलता है उतना ही जितना मैं एक्सपेक्ट करता हूं। तो तमाम चीज़ों को मैं पूरी तरह से डिस्क्राइब करूंगा। और इस वीडियो में जो बिश्रामपुर विधानसभा विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी जी का समर्थन मिला, उस स्तर पर उस लाहिजा क्या कुछ बातें हुई, इस चीज़ को जानने की कोशिश करेंगे, दिखाने का कोशिश करेंगे, बातें को सुनाने का भी कोशिश करेंगे। उसने विधायक से हम बातें भी करें कि आखिरकार आप किस तरह से समर्थन करिएगा। और एक बात मुझे समझ में नहीं आता है अभी भी कि जब पैंसठ सत्तर एमएलए जब समर्थन दे सकते हैं, 60 40 का विरोध कर सकते हैं, लिखित तौर पर विरोध जब कर सकते हैं, तो सदन पर इस बात को एक साथ क्यों नहीं बोलते हैं? जिस वजह से आज 60 40 इस झारखंड में हावी होते गया और हावी होने के बाद इस हद इस कदर गया कि जितने भी नोटिफिकेशन निकल रहा है, जितनी वैकेंसीज आ रही है, उसमें 60 40 का रेशियो ही देखने को मिल रहा है। ये मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये सरासर जो है ये कहीं ना कहीं कहीं से भी यूजेबल नहीं होने वाला है। झारखंडियों को ठोकने का काम किया जा रहा है, वही हो रहा है। और मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, जिस तरह से अभी पैंसठ से सत्तर के करीब विधायकों का समर्थन मिला है, वो भी लिखित तौर पर कि हम 60 40 के विरोध करते हैं, तो सदन पे क्यों नहीं बोले? जब आप विरोध करते हैं तो विरोध आप लिखित तौर पर विरोध करिएगा और जाकर सदन में क्यों नहीं बोलिएगा? तो अभी जब एक साथ गूंजेगा सत्तर विधायकों का, तो समझ सकते हैं कि जो 60 40 हमारे झारखंड में हावी हुआ है वो कहीं ना कहीं यहाँ से बाहर भी जा सकता है। इसी तरह का आ, जो है अपना बातों को जिस तरह से जेएसएसयू ने अपना बातों को रखा, जेएसएसयू की आंदोलन जो एक जन आंदोलन बना, वो आंदोलन के बदौलत आज इतने समर्थन मिला और समर्थन मिलने का एमएलए और एमपी ने अपना सहमति जताया। तो चलिए हम आ, जो विधायक हैं, जो मैंने बात करा बिश्रामपुर विधायक का, उनके बातों को रखते हैं, क्या कुछ बातें हुई और फिर आपसे मिलेंगे। और जी हाँ, मेरे बात ख़त्म होने से पहले मैं एक चीज़ बताता हूँ कि आप लोग ज़रूर से इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आगे भी मैं इसी तरह का वीडियोज़ आपको देते रहूँगा। तो मिलते हैं और दिखाते हैं आपको क्या कुछ बातें हुई हैं। नमस्कार, जोहार। जी, तमाम झारखंड के छात्र अभी 60-40 niyojan niti के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, इस पर आप क्या कहना चाहिएगा? क्योंकि।
आप लोग का जो स्टूडेंट यूनियन का जो है मांग बहुत सही है और मेरा पार्टी का भी मांग सही है।
जी।
हम बीजेपी के माननीय विधायक हैं और मंत्री भी रह चुके हैं। साठ चालीस का जो आपका niyojan niti का जो वापस लेने का जो मांग है उसको मैं पूर्ण भरपूर समर्थन करता हूँ और जो सरकार किया है उसका विरोध भी करता हूँ।
जी, धन्यवाद।